आरबीएल बैंक के प्रीवियस सपोर्टेड वीडियो में मैंने आपसे वादा किया था आरबीएल बैंक के ऊपर फिर से मुझे फ्रेश बाइंग देखने को मिलेगा तो मैं खुद वीडियो अपलोड करूंगा, best buying price with average with target, target भी डबल होंगे, इसका वादा भी किया था। पूरे वादे के माफिक जितने मैंने आपसे वादे किए सभी वादे के माफिक आज वीडियो अपलोड कर रहा हूं जो आप देख रहे हो। तो आरबीएल में पोजीशन बन चुका है दोस्तों, चांस मिस ना हो जाए इसीलिए जल्दी से जल्दी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं और मैं टारगेट भी समझाने वाला हूं और इसका टाइम फ्रेम ज़्यादा होने वाला है। पहले जैसा मूवमेंट और वॉलेटिलिटी मार्केट में ख़त्म हो रही है। ख़त्म इसीलिए हो रही है क्योंकि मार्केट भी यानी index, bank Nifty, Nifty 50, Nifty pharma, Nifty FMCG पूरे एक जगह पे फिर से अपने पुराने लेवल्स पे सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं। जब तक ये लोग स्टैंडर्ड नहीं बने तब तक अच्छी खासी वॉलेटिलिटी से ट्रेड कर चुके हैं, पर अभी लोग क्या है, स्टैंडर्ड बन चुके, तो अब इन लोगों का कुछ प्राउड वॉलेटिलिटी होगा। प्राउड यानी एटीट्यूड वाला। अब सभी का अलग अलग एटीट्यूड होता है, बाहुबली में प्रभास का हुआ होगा, साहो में अलग एटीट्यूड है। उस तरीके से अलग अलग एटीट्यूड के हिसाब से आरबीएल बैंक नहीं काफ़ी स्टॉक्स ट्रेड करने वाले हैं अपने खुद के लेवल पे, खुद के पोजीशंस पे। तो अभी भी हमें भी उसी तरीके से रिस्पेक्ट दे के काम करना पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सुहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं आरबीएल बैंक लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आरबीएल बैंक लिमिटेड का ये वन डे का कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आगे चल के वीडियो में 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट एनालिसिस करके बताऊंगा इंट्राडे के अंदर काम कैसे करना है और पोजीशन कैसे पकड़नी है। आरबीएल बैंक के अंदर प्रीवियस टाइम जो ब्रेकआउट हुआ, ये ब्रेकआउट के साथ साथ हमें जो लेवल देखने को मिला 175। उसके बाद जो मैंने आपको इधर गैप डाउन और ब्रेक डाउन के लेवल्स भी दिए थे दोस्तों 220, 225 और दो के दो लेवल हमें दो तीन बार देखने को मिले। उसके बाद जो ब्रेकडाउन लेवल है ये 230 के लेवल पे, फाइनल ब्रेकडाउन लेवल है ये 250 के लेवल है। जो इस बार इसने बॉटम से रैली दी, ये रैली में जो हमें 55 रुपीस दिया है उसके अंदर 20 रुपीस कवर कर चुका है। यानी बाकी का जो आगे का ट्रेंड होने वाला है वो ट्रेंड यही लेवल्स पे होने वाला है। क्यों होने वाला है? क्योंकि ये आरएसआई 60 में आया है। कभी भी आरएसआई में 60 से लेके 40 के अंदर कौन से भी स्टॉक आती हैं वो कंसोलिडेशन में आती है। बोलने का मतलब ये है, पर सपोज ये आरएसआई 60 है, आर एस आई फोर्टी है, इधर स्टॉक चार सौ रुपये का, एक एग्जांपल बता रहा हूँ। आर एस आई सिक्सटी में आया, जब आर एस आई सिक्सटी में आया चार सौ का था, फिर कंसोलिडेट होते हुए होते हुए फिर आर एस आई ब्रेक करके ऊपर गया। इधर क्या होगा पता है, इधर दो सौ पचासी रहेगा। बोलने का मतलब कंसोलिडेशन एक ऐसा लेवल होता है जिधर स्टॉक छोटी बनती है, जिधर स्टॉक बड़ी बनती है। For an example R S I sixty में इधर दो सौ पचास का था, फिर से ये नीचे आते हाई मार लिया तीन सौ बीस का, चार सौ तक नहीं गया अपर ट्रेंड में। और प्रीवियस टाइम आर एस आई सिक्सटी में दो सौ पचास में आ रहा है, फिर कंसोलिडेट होते हुए आर एस आई सिक्सटी पकड़ के ऊपर जाएगा तो इस बार पाँच सौ भी हो सकता है। बोलने का मतलब ये है आर एस आई सिक्सटी टू फोर्टी एक ऐसा लेवल है कंसोलिडेशन जिधर स्टॉक को छोटा बनाया जाता है, जिधर स्टॉक को बड़ा बनाया जाता है। उसी तरीके से आरबीएल बैंक भी ट्रेड कर रहा है। मेरा सजेशन आपसे ये है दो सौ दस से लेके दो सौ पाँच के अंदर कौन सा भी लेवल देखने को मिला आरबीएल बैंक बाई करिए। और दो सौ बीस आप वीकली टारगेट, दो सौ पच्चीस शॉर्ट टर्म टारगेट, दो सौ चालीस प्रोफेशनल और दो सौ पचास फाइनल। एवरेज आपका एक सौ नब्बे पे ही होगा दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Rbl Bank limited का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और RBL bank Monday live market में भी बाइंग पोजीशन ही देने वाला है। तो मार्केट में कैसे भी इंट्राडे हैं तो एक ओपनिंग होता है, ओपनिंग के बाद थोड़ा रैली होता है, फिर क्लोजिंग का वैल्यू होता है, थोड़ा नीचे जाता है ना। जब इसके मूवमेंट में जब ये बाइंग प्रेशर देगा लूज कैंडल फॉर्म करते हुए, वो मूवमेंट में टारगेट लगाइए, टारगेट लगा के प्रॉफिट बुक करके एग्जिट हो जाइए। मेरा सजेशन है buying pressure. Second July 2021 Friday RBL का क्लोजिंग है टू टेन पॉइंट नाइन्टी पैसा। ये मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ फॉर फिफ्थ जुलाई 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स में बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।